दोस्तों, target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के इस वीडियो में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, और जिन छात्रों ने P S Parihar online classes वाले ऐप को डाउनलोड ना किया हो तो डाउनलोड कर लें। डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगी। बहुत सारे जो कोर्स हैं pgt, tgt, टीईटी इत्यादि के उसमें उपलब्ध करा दिए गए हैं। सबसे पहली सूचना है, नए शिक्षा सेवा आयोग का गठन जल्द। लिखा है कि उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा ने बताया है कि केंद्र के उच्च शिक्षा आयोग की तर्ज पर प्रदेश में नए शिक्षा सेवा आयोग का गठन जल्द किया जाएगा, जिसमें शिक्षकों से जुड़ी कई चीज़ें होंगी। इसमें शिक्षकों का समावेश होगा, ऑनलाइन पठन पाठन की प्रक्रिया का समावेश होगा। तो बहुत सारे बदलाव होंगे। भर्तियों में भी जो भर्ती प्रक्रिया है वो बदल जाएगी, खासतौर से टीईटी की, tgt, pgt की और प्राथमिक की भी। अगली सूचना है कि राज्य की भर्तियों में अभ्यर्थियों ने मांगे अतिरिक्त अवसर। आज के लगभग सभी समाचार पत्रों में ये सूचना है कि जिस तरीके से संघ लोक सेवा आयोग में केंद्र सरकार ने उन विद्यार्थियों को मौका दिया है जिनका अंतिम चांस था, चूँकि कोविड नाइन्टीन की वजह से उन विद्यार्थियों की तैयारी नहीं हो पाई थी, ऐसा उन विद्यार्थियों ने कहा था और वो विद्यार्थी सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए थे। इसके बाद केंद्र सरकार ने उन विद्यार्थियों को मौका दिया है। इसी तरीके से अब राज्य की भर्तियों के लिए भी लिखा है कि कोरोना काल के दौरान हुई राज्य सरकार की भर्तियों में दो अतिरिक्त अवसर दिए जाने की मांग को लेकर के प्रतियोगी छात्रों ने मुख्यमंत्री को पत्र भेजा है। प्रतियोगियों का कहना है कि जिस प्रकार केंद्र सरकार संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा परीक्षा में शामिल होने के लिए अंतिम अवसर पूरा कर चुके अभ्यर्थियों को एक और मौका दिए जाने के लिए राजी हो गई है, उसी प्रकार कोविड काल के दौरान उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित परीक्षाओं में शामिल उन अभ्यर्थियों को दो अतिरिक्त अवसर दिए जाएं जो ओवर एज होने के कारण आगामी परीक्षाओं में शामिल नहीं हो सके हैं। कोविड काल के दौरान उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित ज़्यादातर बड़ी परीक्षाओं में अभ्यर्थियों की उपस्थिति काफ़ी कम रही। कोई अभ्यर्थी खुद कोरोना संक्रमण की चपेट में आ गया तो किसी अभ्यर्थी ने इस बीमारी की वजह से अपने करीबी को हमेशा के लिए खो दिया। इस आधार पर अभ्यर्थी मांग कर रहे हैं कि आयोग की ओर से पीसीएस समेत आयोजित की जाने वाली सभी परीक्षाओं में ओवर एज हो चुके अभ्यर्थियों को दो अतिरिक्त अवसर प्रदान किए जाएं। सीधी भर्ती में भी ये व्यवस्था लागू की जानी चाहिए। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे, मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे और अन्य पदाधिकारियों ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर के बताया कि आयोग की ओर से होने वाली यानी कि आयोग की ओर से आयोजित की जाने वाली परीक्षाओं में अमूमन सत्तर से अस्सी फीसदी तक उपस्थित रहती है, लेकिन कोविड काल के दौरान जो परीक्षाएं हुई उनमें उपस्थिति काफ़ी कम रही है।
पिछले साल 16 अगस्त को हुई खंड शिक्षा अधिकारी की प्रारंभिक परीक्षा में महज चवालीस फीसदी अभ्यर्थियों ने ही उपस्थिति दर्ज कराई थी। वहीं 23 अगस्त को आयोजित कंप्यूटर सहायक की परीक्षा में केवल उपस्थिति 33 प्रतिशत रही थी। तो इन विद्यार्थियों ने पत्र लिखा है। हालांकि इन विद्यार्थियों की जो मांगे हैं वो जायज़ हैं। कोरोना संक्रमण में बहुत सारे विद्यार्थियों का नुकसान हुआ है, विद्यार्थी बहुत सारे परीक्षा नहीं दे पाए हैं, तो इसलिए सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए और तुरंत निर्णय लेना चाहिए। जो भी भर्तियों के विज्ञापन आ रहे हैं सभी विज्ञापनों में कम से कम दो साल की छूट देनी चाहिए। अगली सूचना है, कल बहुत सारी मांगों के लिए प्रदर्शन होते रहे। एक तरफ ट्विटर अभियान चालू रहा, शाम को सात बजे तक बहुत सारे विद्यार्थियों ने ट्वीट किए नई शिक्षक भर्ती को लेकर के, प्राथमिक की नई शिक्षक भर्ती को लेकर के, और लगभग पचास हज़ार से ज़्यादा विद्यार्थियों ने ट्वीट किया और उत्तर प्रदेश में ये लगातार शाम तक नंबर वन पर ट्रेंड करता रहा। और उसके बाद में एक तरफ प्रयागराज में विद्यार्थियों ने कल बालसन चौराहे पर प्रदर्शन किया था आरक्षण में अनियमितता को लेकर के। विद्यार्थियों का ये आरोप है कि खंड शिक्षा अधिकारी की जो परीक्षा हुई थी उसमें केवल ओबीसी को 10 प्रतिशत रिजर्वेशन दिया गया है, जबकि कानूनन इनको 27 प्रतिशत रिजर्वेशन देना चाहिए। ओबीसी की जो विद्यार्थी हैं उनकी संख्या लगभग 21 है और जबकि इनकी संख्या लगभग सत्तासी होनी चाहिए। ये पत्र इन्होंने कल यहाँ के एसडीएम को दिया है। लिखा है कि विषय है खंड शिक्षा अधिकारी 2019 की हुई भर्ती में आरक्षण की अनियमितता के संबंध में आपको अवगत कराना है कि खंड शिक्षा अधिकारी 2019 की भर्ती लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश द्वारा संपन्न की गई, जिसमें आरक्षण को लेकर के गंभीर अनियमितता बरती गई है और जिसमें अन्य पिछड़ा वर्ग को मिलने वाला 27 प्रतिशत आरक्षण 10 प्रतिशत कर दिया गया है। महोदय, लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश के इस कुत्सित प्रयास से पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों में गहरा आक्रोश है तथा उक्त परिणाम पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए मानसिक प्रताड़ना का कारण बना है। और यहाँ पर यही सब बातें इन विद्यार्थियों ने लिखी हैं और ये जो पत्र लिखा है ये ओबीसी अधिकार मंच के समस्त कार्यकर्ता धनंजय पटेल इत्यादि लोगों के नाम और सिग्नेचर भी हैं। वहीं समाजवादी पार्टी के जो एमएलसी हैं वासुदेव यादव, उन्होंने भी इसी के संबंध में एक पत्र लिखा है राज्यपाल को। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, जिसमें उन्होंने बताया है कि जो ओबीसी का जो आरक्षण है वो ठीक तरीके से नहीं दिया गया है। और ये देखिए यहाँ पर ये लिखा हुआ है। और इसके बाद की जो सूचना है वो भी है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। लिखा पीसीएस के दो परिणाम इसी महीने। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग प्रदेश को जल्द नए अवसरों की सौगात दे सकता है। इसके लिए फरवरी महीने में दो पीसीएस परीक्षाओं का परिणाम जारी किए जाने की तैयारी है। पीसीएस 2020 की मुख्य परीक्षा का परिणाम आ जाएगा और पीसीएस 2019 का अंतिम परिणाम जारी किया जाना है। इसी के मद्देनजर आयोग में युद्ध स्तर पर काम चल रहा है। दोनों परिणामों के इसी महीने जारी होने की संभावना नजर आ रही है।
और इसमें भी देखिए यहाँ पर लिखा है साइड में कि संघ लोक सेवा आयोग के नियम लागू करने की मांग तेज। आज के लगभग सभी समाचार पत्रों में ये न्यूज़ है कि लोक सेवा आयोग से जो भी भर्तियां आने वाली हैं और जो भी भर्तियां चल रही हैं, ये देखिए पीसीएस के साथ साथ आरओ, एआरओ, पीसीएसजे, सहायक अभियोजन अधिकारी, जितनी भी भर्तियां सब में विद्यार्थियों को अतिरिक्त मौका मिलना चाहिए, ऐसी विद्यार्थियों ने मांग की है। अगली सूचना है कि राजकीय महाविद्यालयों के लिए पहल उच्च शिक्षा निदेशालय ने मांगा रिक्त पदों का ब्यौरा। इन विद्यार्थियों का परिणाम आ चुका है, बहुत जल्द इन विद्यार्थियों की काउंसलिंग होगी और इनकी जो नियुक्ति प्रक्रिया है वो शुरू हो गई है। लिखा प्रदेश के सभी राजकीय महाविद्यालयों प्रवक्ता के खाली पड़े पदों पर चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू हो गई है और इसके लिए उच्च शिक्षा निदेशालय ने सभी प्राचार्यों से 9 फरवरी तक रिक्त पदों का ब्यौरा तलब कर लिया है। पहली बार राजकीय महाविद्यालयों में रिक्त पदों पर ऑनलाइन काउंसलिंग के माध्यम से चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति की जाएगी। राजकीय महाविद्यालयों में प्रवक्ता के पदों पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग सीधी भर्ती करता है। तो रिक्त पदों का ब्यौरा मंगवा लिया गया है और अब इनकी जो काउंसलिंग होगी और उसके बाद में इनको नियुक्ति मिल जाएगी। अगली सूचना है एलटी ग्रेड शिक्षक भर्ती की और यहाँ पर भी वही बात लिखी है, संघ लोक सेवा आयोग के नियम लागू करने की मांग थी। फिलहाल हम लोग देखते हैं एलटी की बात। एलटी की सूचना लिखा है एलटी ग्रेड के करीब 2000 फाइलों का अब तक नहीं किया जा सका निस्तारण। बहुत सारे विवाद हैं, खास तौर से कला को लेकर के, हिंदी में संस्कृत विषय को लेकर के, और उन पर यूजीसी से या अपना अंदर से कार्रवाई हो रही है, लेकिन इस पर अभी भी कोई डिसीजन लोक सेवा आयोग नहीं ले पाया है और बहुत सारे विद्यार्थियों को नियुक्ति पत्र अभी नहीं मिल पाया है। लिखा है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने एलटी ग्रेड 2018 भर्ती की 15 विषयों के चयनित अभ्यर्थियों की फाइलें शिक्षा निदेशालय भेज दी हैं। सिर्फ महिला सामाजिक विज्ञान महिला की फाइल रुकी है, उसे निस्तारित करने का काम चल रहा है, लेकिन इसके अलावा 2000 के लगभग उन चयनित अभ्यर्थियों की फाइलें भी रुकी हुई हैं जिसमें कोई ना कोई मामला फंसा है। आयोग में मौजूदा समय में पीसीएस सहित दूसरी प्रमुख भर्तियों को निस्तारित करने का काम तेजी से चल रहा है। इसके चलते एलटी ग्रेड की जो फाइलें रुक गई उनका निस्तारण का काम सुस्त है। तो अभी फिलहाल कोई निर्णय नहीं लिया है लोक सेवा आयोग ने और अभी इन विद्यार्थियों को, को इंतजार करना होगा। हालांकि विद्यार्थी आए दिन प्रदर्शन करते रहते हैं और अपनी मांग करते रहते हैं। ये भर्ती पहले से ही काफ़ी लंबित हो चुकी है, अब इसमें और देरी ना की जाए। कुछ सूचनाएं विश्वविद्यालयों की भी हैं। लिखा है 18 से एमपीएड और 20 से होगी बीएड की परीक्षा। लखनऊ विश्वविद्यालय लिखा है लखनऊ विश्वविद्यालय ने रविवार को एमपीएड और बीएड पाठ्यक्रमों का परीक्षा कार्यक्रम जारी कर दिया है। एमपीएड की परीक्षा 18 फरवरी और बीएड की 20 फरवरी से शुरू होगी। दोनों पाठ्यक्रमों में दस हजार के करीब परीक्षार्थी पंजीकृत हैं और परीक्षा नियंत्रक प्रोफेसर आनंद मुरारी सक्सेना ने बताया कि जल्द इनके परीक्षा केंद्र भी घोषित कर दिए जाएंगे। बीएड की जो परीक्षा है उसका कार्यक्रम ये है और नीचे भी लिखा है जो तृतीय बीएड तृतीय सेमेस्टर ओल्ड कोर्स उसका भी लिखा हुआ है कि नौ बजे से लेकर के बारह बजे तक बीस फरवरी में ये जो परीक्षाएं हैं वो होंगी। अंतिम सूचना है tgt pgt भर्ती का और पोर्टल का काम लगभग पूरा, संशोधित विज्ञापन जल्द। बात ये नहीं है, बात ये है कि tgt pgt का जो विज्ञापन आना था, संशोधित विज्ञापन, उसमें तदर्थ शिक्षकों का जो मामला है वो लटका हुआ है। उसके बारे में आज शासन स्तर पर एक मीटिंग होनी है कि आखिरकार तदर्थ शिक्षकों का क्या किया जाए, उनके पदों को किस तरीके से जोड़ा जाए या उस उनको तदर्थ शिक्षकों को अलग रखा जाए, कैसे उनको रियायत दी जाए। ये देखिए लिखा माध्यमिक शिक्षा के तदर्थ शिक्षकों का अब तय होगा भविष्य। लिखा तदर्थ शिक्षकों का भविष्य तय न होने से ढाई महीने से रुका पंद्रह हजार पाँच सौ आठ माध्यमिक शिक्षकों की भर्ती का विज्ञापन अब जल्द जारी होने की उम्मीद है। तदर्थ शिक्षकों को लेकर के शासन में सोमवार को बैठक बुलाई गई है, जिसमें शिक्षकों को राहत देने पर विचार होगा। रास्ता निकला तो विज्ञापन में फिर से संशोधन होगा, नहीं तो बैठक के चंद दिनों बाद ही विज्ञापन जारी हो जाएगा। यानी कि आज जो बैठक होगी सब कुछ उस पर निर्णय है और उसके बाद जो tgt pgt का विज्ञापन है वो जारी हो सकता है। tgt pgt के संशोधित विज्ञापन के बारे में और आज जो मीटिंग होने जा रही शासन स्तर पर तदर्थ शिक्षकों के लिए, उसके बारे में शाम तक अपडेट मिल जाएगी। जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।